श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। दोस्तों, पुष्कर में चल रही सात दिवसीय शिव महापुराण की कथा के आज सातवें और अंतिम दिन पर गुरुजी ने पार्थिव शिवलिंग का निर्माण और साथ ही कैसे शिवलिंग का अभिषेक करना है, उसके बारे में पूर्ण जानकारी दे दी है।
जैसा कि आप सभी जानते हैं 15 जुलाई को सावन की शिवरात्रि है और उस दिन गुरुजी के द्वारा ऑनलाइन अभिषेक करवाया जाएगा। सभी शिव भक्त अपने घर से लाइव टीवी में देखकर अभिषेक कर सकेंगे, पर इसमें आपको कुछ सामग्री की आवश्यकता होगी, जो कि हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं कि आपको कौन-कौन सी सामग्री
की आवश्यकता पड़ेगी। साथ ही गुरुजी ने कहा कि आपको थोड़ी सी मिट्टी लेकर दोपहर में ही पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कर लेना है। इस पार्थिव शिवलिंग का निर्माण आपको थाली में ही करना है। सबसे पहले थाली में एक बेलपत्र को सीधा करके रखना है, उसके ऊपर ही आप पार्थिव शिवलिंग को स्थापित करेंगे।
आइए जानते हैं गुरुजी ने क्या-क्या सामग्री बताई है शिवलिंग के लिए। एक लोटा जल, 21 गेहूं के दाने, 5 कमल गट्टे, चावल के 108 दाने, काली मिर्च 21, काली तिल एक चुटकी, धतूरा एक, बेलपत्र सात, शमी पत्र सात, गुलाब, लाल गुलाब आपको साथ लेना है। अगर लाल गुलाब ना मिले तो उसकी जगह पे आप सफ़ेद पुष्प भी कोई ले सकते हैं। गोल सुपारी आपको तीन लेनी है, जनेऊ दो, देसी घी का दीपक दो, एक आरती के लिए और एक अखंड ज्योत के लिए। फल किसी भी पांच प्रकार के, मिठाई या प्रसाद में गुड़ और शक्कर ले सकते हैं। साथ में आपको इत्र की एक शीशी, पीला चंदन, मौली, कपूर, लौंग, इलायची, साथ ही बना हुआ पंचामृत दो कटोरी में आपको लेना है। साथ में दूध, दही, घी, शक्कर, शहद, गंगा जल और पहले से बना हुआ पार्थिव शिवलिंग जो आपने एक थाली में सजा कर रखा है उसे ले लीजिए। अब आपको रात्रि के नौ बजे टीवी के सामने आस्था चैनल या यूट्यूब पर आप कथा के लिए गुरुजी के साथ शिवलिंग का अभिषेक कर सकते हैं।
यदि आपको मेरी बताई हुई जानकारी ज़रा भी उपयोगी लगी है तो comment बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर टाइप करिए और इससे जुड़ी हुई कोई भी प्रश्न है तो आप comment बॉक्स में उसे पूछ सकते हैं, उसका आंसर आपको ज़रूर मिलेगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो जाकर प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तब तक के लिए हर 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 महादेव, जय शिव शंभू।